Hello everyone, my name is Swati. I am a patent agent and 5 years of experience in IPR field guys. तो आज आप एक कमेंट देख रहे होगे, यहाँ पे मेंशन है अमित बलीप का। I hope ये प्रोनाउंसिएशन सही होगा अमित, जो मैं बोल रही हूँ। आपने मेंशन किया है कि thank you for providing free coaching, please focus more on paper 2 and best wishes for you. सबसे पहले तो अमित जी आपका दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much for watching my channel Amit. और एक चीज़ मैं बता दूं आपको कि आपने ये लिखा कि फोकस करो, ठीक है, मैं पेपर 2 पे फोकस करूंगी, डेफिनेटली करूंगी अमित। एक्चुअली क्या है कि अभी मैं बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर कर रही हूँ और आप लोगों के जो क्वेश्चंस होते हैं, जो सामने से क्वेरीज आती हैं, उसको मैं सॉल्व करती हूँ अपने इस चैनल पे। जो आप पूछते हो उसका वीडियो मैं देती हूँ, क्योंकि मुझे भी समझ आएगा कि आप लोगों को चाहिए क्या, क्या नीड है, राइट। लेकिन ठीक है, अगर आपका ये क्वेरी है कि पेपर 2 पे फोकस करिए, डेफिनेटली मैं पेपर 2 पे कोशिश करूँगी। आप लोगों को ड्राफ्टिंग भी सिखाऊंगी, क्लेम कैसे करते हैं, मैपिंग वो भी सिखाऊंगी, सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगी इस चैनल पे। मेरे चैनल के साथ जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच। आपने एक और क्वेरी लिखी है, तो चलिए एक बार उसको देखते हैं, वो क्या कमेंट है अमित। तो अमित की एक और क्वेरी है कि if you possible ma'am please fix a time day to upload video so it will be better for us to connect with you. Sure Amit, ये बिल्कुल सही बात बोली है आपने, बट थोड़ा सा मुश्किल है अमित मेरे लिए कि मैं एग्जैक्टली आपको टाइम और डे बताऊं, क्योंकि मेरे पास इतने काम होते हैं, मैं उसमें थोड़ा सा निकाल के टाइम मैं हेल्प करना चाहती हूँ उन बच्चों की जो patent एजेंट एग्ज़ाम में पैसे नहीं लगा सकते या फिर जिसके पेरेंट्स नहीं अफोर्ड कर रहे कि नहीं मैं नहीं दे सकता तुम्हें, मैंने ये करवा, जिनके बहुत लोगों को तो मैंने ऐसे देखा है कि ऐसे बच्चों से मैं मिलती हूँ कि जिनके पेरेंट्स अफोर्ड करते हैं कि हाँ ठीक है, लेकिन वो देना नहीं चाहते, कहते हैं कि उनको ट्रस्ट ही नहीं होता। वो कहते हैं कि इतना मैंने पढ़ा दिया तुम्हें, बीटेक करवा दिया, मास्टर्स करवा दिया, बट तुम क्या कर रहे हो राइट नाउ, तुम्हारे पास अभी भी जॉब नहीं है, तुम्हें क्या लगता है इस कोर्स से तुम्हें जॉब मिल जाएगी? मतलब लिटरली ये स्टेटमेंट होता है जो बच्चे आके मुझे बताते हैं, राइट अमित। तो फिर मेरे को ये लगा कि ये प्रॉब्लम है, राइट, और ये प्रॉब्लम है तो इसको सॉल्व करने के लिए कोई तो एक ऐसा प्लेटफॉर्म होना चाहिए, क्योंकि मैंने जितने प्लेटफॉर्म देखे हैं सब लोग मतलब ठीक है आपको इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना इंपॉर्टेंट होता है भाई, लेकिन मेरे पास पैसे होंगे तभी तो हम इंस्टीट्यूट ज्वाइन करेंगे। अगर हमें कहीं से मिलेगा, हमारे पेरेंट्स ही देने को तैयार नहीं है तो हम कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। जो बात है, जो जनरल प्रॉब्लम है, जो मुझे दिख रही है, राइट, तो यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट कोई पैसे नहीं लगने आपने, आपकी जो क्वेरीज है आप खुले दिल से पूछ सकते हो और सारी क्वेरीज मैं सॉल्व करूँगी, ये मेरा वादा है आप लोगों से, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि नंबर ऑफ लोग patent एजेंट क्वालिफाई करें और इसमें अपना करियर बनाए गए। क्योंकि patent मैं बता दूं कि ipr में एक बहुत अच्छा करियर है और काफ़ी ग्रोइंग करियर है।
ठीक है, नॉर्मली मैंने देखा है जो बीटेक करके निकलोगे ना तो नॉर्मली बहुत कम सैलरी पे आपको किसी अच्छी कंपनी में जॉब मिलती है, लेकिन अगर आप ipr में एंटर करते हो ना, मैं तो डेली देख रही हूँ, मीन्स जो इंटर्न्स आते हैं हमारे पास, मतलब उनकी सैलरी उससे ज़्यादा होती है। मीन्स ipr का ये लाइन है, अभी ये ग्रोइंग है, बहुत लोगों को पता ही नहीं है इसके बारे में। बट ये है कि आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए टेक्निकली, तो आप इस फील्ड में कमाल के हो, मतलब कोई नहीं रोक सकता आपको आगे बढ़ने से। अब आप सोच रहे होगे अमित की कह रही है मैम कि मैं डे टाइम नहीं अभी बता सकती। देखो अमित, मैं ना कोशिश करती हूँ कि मैं डेली एक वीडियो अपलोड करूँ, लेकिन कभी-कभी गैप भी हो जाता है, मतलब डिपेंड अपॉन माई टाइम कि मेरे पास कितना टाइम है, क्योंकि अभी लॉकडाउन है, patent ऑफिस, तो लॉकडाउन में अभी patent ऑफिस बंद है, लेकिन फिर भी फाइलिंग नहीं हो रही वहाँ पे, लेकिन हम इंटरनली वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं। मीन्स अभी हमारे पास बहुत काम है सर्चिंग से रिलेटेड ये, तो मैं सोचती हूँ कि थोड़ा सा टाइम निकाल के मैं आप लोगों की हेल्प करूँ, मैं पॉसिबली डेली आप लोगों के लिए एक वीडियो अपलोड करूँ। और मेरी कोशिश यही रहेगी, Patent एग्ज़ाम अभी आने वाला है, टाइम कम है हमारे पास और हमें पढ़ाई करनी है, तो इसके लिए मैं डेली आप लोगों को अपलोड करके एक वीडियो दूँ। टाइमिंग अभी मैं थोड़ा सा मैं वर्कआउट करती हूँ, मैं आपको टाइम का भी बताऊँगी, डे टाइम भी बताऊँगी अमित, आपकी ये क्वेरीज मैं सॉल्व ज़रूर करूँगी और इस पर मैं थोड़ा सा ध्यान देती हूँ कि मैं कौन सा टाइम आप लोगों के लिए करूँ, क्योंकि अभी ना टाइम का कुछ बता नहीं सकते, कभी हमारे पास दिन में बहुत ज़्यादा काम है, ठीक है, कभी नाइट में मैं बैठी हूँ तो उस टाइम पे हमारे पास कोई प्रोजेक्ट है जिसको फिनिश करवाना है, करना है, तो इस टाइप से थोड़ा सा टाइम और डे का शेड्यूल निकालना थोड़ा सा मेरे लिए टफ है। लेकिन फिर भी अमित आपने बोला है तो मैं इस पर थोड़ा सा वर्कआउट करके आपको जल्दी ही बताऊंगी टाइम और डे का भी। और सब थैंक यू अमित आपको, आई होप, मेरे को लगता है आप मेरे न्यू सब्सक्राइबर हो, क्योंकि आपका फर्स्ट टाइम मेरे पास कमेंट आया है, तो आई होप न्यू सब्सक्राइबर्स हो। थैंक यू सो मच इस चैनल को ज्वाइन करने के लिए। और भी अगर patent एजेंट एस्पिरेंट हैं जो तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ आप उनको भी गाइड कीजिए, उनको भी बताइए कि वो मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं और यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाई कर सकते हैं। तो चलिए, एक क्वेश्चन यूनुस ने मुझसे बहुत सारे टर्म्स पूछे थे, जिसमें से मैंने उनको दो ही बताए अभी तक, प्रायर आर्ट और एंटिसिपेशन। थोड़ा सा आज हम disclosure पे बात करेंगे कि यूनुस का ये क्वेश्चन था कि मैम क्या होते हैं टर्म्स। देखो disclosure बहुत ईजी है, बहुत छोटा सा चीज़ है जो मैं आपको समझाती हूँ, फिर कभी नहीं भूलोगे यूनुस, ठीक है। तो चलते हैं disclosure के ऊपर। आज मैं आपको बताती हूँ कि disclosure में क्या होता है और disclosure टर्म का मतलब क्या होता है। तो चलिए मेरे साथ। तो यूनुस, आपने disclosure पूछा था मुझसे कि disclosure क्या होता है। देखो नाम से है ना, कोई चीज़ डिस्क्लोज कर रहे हो, मतलब इन अगर हम आईपी की बात करें, patent, Indian intellectual property right की बात करें, अगर हम ipr की बात करें, तो disclosure का मतलब होता है you can disclose anything in the form of paper.
राइट। मतलब आपको पेपर पे कोई चीज़ डिस्क्लोज करनी है, वो क्या डिस्क्लोज करनी है? अगर आईपी में आप बात करते हो तो अपने इन्वेंशन को डिस्क्लोज करते हो in the form of paper, right. तो ये सब टर्म है, बस disclosure यही है। अगर कहीं भी आपको दिखता होगा ना, आपने मोस्टली देखा होगा कि disclosure ऑफ द इन्वेंशन ये वर्ड आपको मिलता होगा। इसका मतलब यही होता है कि आप अपने इन्वेंशन को डिस्क्लोज करोगे in the form of paper. इसका क्या रीज़न होता है? देखो Patent ऑफिस में ना आपको हर चीज़ ऑन पेपर होना चाहिए, क्योंकि बहुत इश्यूज होते हैं नहीं तो कि आपने ऐसा कर दिया तो आपने, मतलब कोई अपनी नौकरी नहीं गंवाना चाहता, इसलिए सारी चीज़ें बिल्कुल स्ट्रिक्टली फॉलो होती है और आपको हर चीज़ ऑन पेपर डिस्क्लोज करना होता है, राइट। तो ये तो हो गया इन्वेंशन डिस्क्लोज का। आपने कहीं पढ़ा होगा क्लेम को डिस्क्लोज करना, मतलब आप जो, आपने जो क्लेम किया है उसके लिए, मतलब क्या होता है ना कि हम एक बार प्रॉब्लम आती है ना तो Patent ऑफिस रिजेक्ट कर देता है, मीन्स एग्जामिनर रिजेक्ट कर देता है, फिर दोबारा आप उसको रीअप्लाई करते हो, तो उसके लिए भी आपको क्लेम्स को डिस्क्लोज करना होता है कि मैंने सिर्फ क्लेम पे वर्कआउट किया, मैंने पूरा इन्वेंशन डिस्क्लोज नहीं करना, आपको बस क्लेम के पार्ट में चेंजेस करने हैं, तो आप क्लेम डिस्क्लोज कर सकते हो। एक टर्म आता है IDS, that is information disclosure statement. तो ये अभी देखो इसमें क्या होता है ना, आईडीएस पे एक पूरा प्रॉपर ipr में काम होता है, मतलब, अ, एक डिपार्टमेंट होता है आईडीएस का जो सिर्फ आईडीएस के ऊपर ही काम करते हैं, राइट। आईडीएस एक फॉर्म होता है, अ, फॉर्म आप देख सकते हो आईपी इंडिया के वेबसाइट पे, नॉर्मल गूगल पे सर्च करना, आईडीएस का फॉर्म मिल जाएगा आपको, ठीक है। इसमें बस मेंशन होती है सारी चीज़ें, ठीक है। आपको आईडीएस का फॉर्म इसमें भी हम डिस्क्लोज करते हैं। और ना यूएस में ये बिल्कुल स्ट्रिक्टली है, इंडिया में तो नहीं, लेकिन यूएस में क्या होता है कि यूएस का जब Patent फाइल होता है ना तो उनको आईडीएस फॉर्म फिल करना ही करना होता है, ठीक है। आईडीएस सिर्फ यूएस में ही होता है बच्चों, मतलब इंडिया के लिए नहीं है ये। इंफॉर्मेशन disclosure स्टेटमेंट उनके लिए एक आईडीएस फॉर्म बनाया है इन लोगों ने, उसमें आपको सिर्फ Patent में, ट्रेडमार्क में, इन सब चीज़ों में आईडीएस नहीं है, राइट। Patent में आईडीएस है, वो फिर अलग चीज़ होती है ट्रेडमार्क में। अगर हम बात करें Patent में तो इसमें आईडीएस फॉर्म आपको फिल करना होगा एक एक चीज़ का। अगर आपने अभी आप दो लोग मिलके इन्वेंशन, आप लोगों ने बोला कि मैं दो असाइनी हूँ, एक इन्वेंटर है, अगर आपको असाइनी के नेम चेंज करना है उसके लिए भी आपको आईडीएस फिल करना है, क्लेम में चेंजेस करने हैं तो उसके लिए आपको, मतलब डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के लिए आपको आईडीएस फिल करना पड़ता है, राइट। और एक टर्म आता है नॉन disclosure एग्रीमेंट। तो यहाँ पे disclosure मतलब नॉन disclosure, ये जो नॉन disclosure एग्रीमेंट होता है ना, एक कॉन्ट्रैक्ट होता है in which one और both parties agree not to disclose certain, मतलब आपको ये कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है दो लोगों के बीच कि आपको मेरी ये चीज़ किसी को डिस्क्लोज नहीं करनी, राइट। जैसे ये होता है, जैसे दो लोग हैं, कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है उन दोनों के बीच में, तो उनको डिस्क्लोज नहीं करना कहीं पे। तो एक आपको एक नॉन disclosure एनडीए आपको क्या करना होता है कि एक non disclosure agreement form file fill करना पड़ता है। तो यही होता है disclosure, बहुत छोटी सी चीज़ है, मतलब आप कोई भी चीज़ डिस्क्लोज कर रहे हो in the form of paper, that is disclosure, right. इसमें आपको फुल्ली पेपर वर्क होता है, सारी चीज़ें ऑन पेपर होना चाहिए, तो यही होता है disclosure. I hope you know आपके ये डाउट्स क्लियर हो गए। अगर नहीं हुए होंगे तो प्लीज़ अगर आप कुछ और जानना चाहते हो मुझे disclosure में, क्योंकि मुझे इतना ही लगा कि मेनली यही सब टर्म्स आते हैं disclosure के अंदर। अगर आपके अभी भी डाउट्स क्लियर, प्लीज़ आपको कोई ज़रूरत नहीं है कि नहीं मैं मैम से कैसे पूछूँ, आप डेफिनेटली मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना कि मुझे disclosure मैम ये टर्म नहीं था, मैंने ना कहीं ये लाइन पढ़ी थी उसमें यहाँ ऐसे लिखा हुआ था, तो आप मुझसे ये क्रॉस क्वेश्चनिंग कर सकते हो। इसके लिए प्लीज़ मैं बहुत हैप्पी फील करूँगी कि आपने मुझसे दोबारा पूछा। अगर आपके डाउट क्लियर होंगे फिर कोई बात नहीं, आप मत पूछो, लेकिन अगर आपके डाउट क्लियर नहीं हुए होंगे तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना यूनुस, और मुझे बताना कि disclosure मैम मैंने ये पढ़ा था, जो लाइन है प्लीज़ मुझे वो लाइन मेंशन कर देना आप कमेंट में कि यहाँ पे था ये टर्म, तो मैं हो सकता है आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर कर पाऊँ, मैं आपके प्रॉब्लम को समझ पाऊँ, क्योंकि मुझे disclosure यही होती है, जहाँ जहाँ टर्म होता है disclosure का वो यही होता है। बाकी कुछ अगर है तो मैं आपसे सीख लूँगी यूनुस, कोई बात नहीं। चलो ठीक है, thank you so much for watching my channel. और जितने भी मेरे न्यू सब्सक्राइबर जुड़ रहे हैं मेरे चैनल के साथ उनको तहे दिल से मेरा शुक्रिया, क्योंकि मुझे भी अच्छा लगता है अगर आप लोग मुझे कमेंट करते हो ना, तो मुझे ये लगता है कि आप लोग मेरे चैनल को लाइक कर रहे हो, तो मेरे को ना मोटिवेशन मिलती है आप लोगों के लिए बनाने के लिए। जितना लाइक शेयर करते हो ना आप लोग, मेरे को अंदर से एक मोटिवेशन आता है कि नहीं मुझे इन बच्चों की हेल्प करनी है, समझ रहे हो आप। और अमित, आपका जो क्वेरी है वो प्लीज़ मैं बिल्कुल ध्यान दूंगी, वो टाइम वाली चीज़ और डे वाली चीज़ देखते हैं धीरे धीरे करके मैं वो भी चीज़ आप लोगों के सामने लाऊंगी। और इस चैनल पे मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि एक तो patent एजेंट से रिलेटेड मैं आप लोगों को तैयारी करवाऊंगी, उसके अलावा मैं आपको कंपनी कल्चर बताऊंगी ipr में कि लॉ फॉर्म में कैसे काम करते हैं, केपीओज में कैसे काम करते हैं, एलपीओज में कैसे काम करते हैं, किस तरीके का वर्क कल्चर होता है। अगर हम patent एजेंट क्वालिफाई कर लेते हैं तो फिर हमें किस तरीके का काम मिलता है, कैसे हम काम करते हैं, कौन-कौन से डिपार्टमेंट होते हैं, वो सारी चीज़ें मैं बताऊंगी। बट अभी नहीं बताऊंगी क्योंकि अभी आपके एग्जाम्स हैं, तो आप उस पर कॉन्सेंट्रेट कीजिए। और रहा सवाल पेपर टू का, तो पेपर टू पे मैं फोकस डेफिनेटली करूँगी, बट पहले आप लोग सेक्शंस, फॉर्म्स, फीस को अच्छे से कमांड में कर लो तो आपको समझ आएगा। क्योंकि क्लेम मैपिंग में थोड़ा सा है जो आपको मैं अच्छे से समझाऊंगी किस तरीके से हम क्लेम को मैप करते हैं, right. This is very important in section part two paper में कि आपको क्लेम मैपिंग आनी चाहिए, ठीक है ना। तो अभी आप जनरल टर्म्स समझो, इस चीज़ों को जब आप समझ लोगे ना फिर हम बात करेंगे इस चीज़ पे कि कैसे क्या करना है। चलिए, I hope मेरा वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल है। Thank you so much, फिर मिलते हैं गाइस, स्टे कनेक्टेड।